नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel true and details में। तो दोस्तों, ये हमारा सामान्य अध्ययन का प्रैक्टिस सेट नौ होगा, जिसमें हम 25 महत्वपूर्ण प्रश्न को करवाएंगे और 25 में से आप कितने प्रश्न कर पाते हो वो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं दोस्तों। और उससे पहले प्रैक्टिस सेट आठ में जो हमने आपसे सवाल पूछा था यानी कि एच डब्ल्यू, उसका भी हम आपको जवाब बताएंगे। तो दोस्तों वीडियो लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि सारे प्रश्न दोस्तों घटना चक्र से लिए गए हैं। सारे प्रश्न किसी न किसी वर्ष रेलवे एग्जाम ने पूछ लिया है। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। हमारा पहला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी हरित गृह गैस नहीं है? एक कार्बन डाइऑक्साइड, दो नाइट्रस ऑक्साइड, तीन नाइट्रोजन, चार मीथेन। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन नाइट्रोजन हरित गृह गैस नहीं है दोस्तों, याद रखिएगा नाइट्रोजन। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। बांस को किसमें वर्गीकृत किया जाता है? एक अपतृण में, दो घास में, तीन झाड़ में, चार वृक्ष में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो घास, याद रखिएगा दोस्तों घास में। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? एक लैमार्क को, दो गैलन को, तीन अरस्तु को, चार हिप्पोक्रेटस को। तो आप सभी जानते होंगे दोस्तों इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार हिप्पोक्रेटस को चिकित्सा शास्त्र का जनक कहा जाता है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। किसी द्रव का उसके क्वथनांक से पूर्व उसके वाष्प में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? एक संघनन, दो हिमीकरण, तीन वाष्पीकरण, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन वाष्पीकरण, याद रखिएगा दोस्तों वाष्पीकरण कहते हैं। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ब्लांटिक पेपर द्वारा स्याही के सोखने में है एक कोशिकीय अभिक्रिया परिघटना, दो स्याही की श्यानता, तीन साइफन क्रिया, चार उपर्युक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक कोशिकीय अभिक्रिया परिघटना। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। किसी लोलक की लंबाई चार प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल एक चार प्रतिशत बढ़ जाएगी, दो दो प्रतिशत बढ़ जाएगी, तीन आठ प्रतिशत बढ़ जाएगी, चार एक प्रतिशत बढ़ जाएगी। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो दो प्रतिशत बढ़ जाएगी। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रोटॉन पर आवेश डैश पर आवेश के बराबर होता है, बराबर है। एक न्यूट्रॉन, दो पॉजिट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, चार अल्फा कण। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार अल्फा कण। प्रोटॉन पर आवेश अल्फा कण पर आवेश के बराबर है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सोडियम क्लोराइड में होता है एक सहसंयोजक बंधन, दो वैद्युत संयोजक बंधन, तीन उपसहसंयोजक बंधन, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो वैद्युत संयोजक बंधन।
तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन लेकर हीलियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास प्राप्त करने की प्रवृत्ति होती है। इस प्रवृत्ति की समानता रखता है। एक क्षारीय मृदा धातुओं से, दो क्षार धातुओं से, तीन अक्रिय गैसों से, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन अक्रिय गैसों से। याद रखिए दोस्तों, अक्रिय गैसों से समानता रखता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। लॉजिक गेट क्या है? एक सॉफ्टवेयर, दो एक कंप्यूटर गेम, तीन एक प्रकार का सर्किट, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन एक प्रकार का सर्किट होता है लॉजिक गेट। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग था एक चोल काल, दो गुप्त काल, तीन राजपूत काल, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो गुप्त काल। भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग था गुप्त काल। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। गुप्त वंश के ह्रास के पश्चात उत्तर भारत में बड़े भाग का पुनर्गठन किसने किया? एक हर्षवर्धन ने, दो चालुक्य ने, तीन राजपूत ने, चार शक ने। तो इसका सही आंसर का दोस्तों ऑप्शन एक हर्षवर्धन ने। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा भारत में कहाँ उतरा था? एक कोचीन में, दो बंबई में, तीन हुगली में, चार कालीकट में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार कालीकट में। याद रखिए दोस्तों, कालीकट में उतरे थे वास्को डी गामा। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र था एक पटना, दो मुंबई, तीन लखनऊ, चार तमिलनाडु। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक पटना। वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र था पटना, जो कि बिहार में पड़ता है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब की गई? एक उन्नीस सौ बावन में, दो उन्नीस सौ सैंतालीस में, तीन उन्नीस सौ पचास में, चार उन्नीस सौ उनचास में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक उन्नीस सौ बावन में राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना की गई थी दोस्तों, याद रखिएगा उन्नीस सौ बावन में। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ईवीएम का प्रयोग भारतीय चुनाव में कब से प्रारंभ हुआ? एक दो हज़ार पाँच से, दो दो हज़ार एक से, तीन दो उन्नीस सौ निन्यानवे से, चार उन्नीस सौ अंठानवे से। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार उन्नीस सौ अंठानवे से ईवीएम का प्रयोग होने लगा सर दोस्तों भारतीय चुनाव में। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारत में सर्वप्रथम पत्र मुद्रा का चलन कब प्रारंभ हुआ था? एक सत्रह सौ छह ईस्वी में, दो अठारह सौ छह ईस्वी में, तीन उन्नीस सौ छह ईस्वी में, चार सोलह सौ छह ईस्वी में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो अठारह सौ छह ईस्वी में प्रारंभ हुआ था। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारत में मौद्रिक नीति कौन बनाता है? एक भारत का औद्योगिक वित्त विभाग, दो भारतीय रिजर्व बैंक, तीन केंद्रीय सरकार, चार उपर्युक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो भारतीय रिजर्व बैंक। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
सौर पृष्ठ पर लगभग कितना तापमान होता है? एक साठ डिग्री सेल्सियस, दो छः सौ डिग्री सेल्सियस, तीन छः हजार डिग्री सेल्सियस, चार साठ हजार डिग्री सेल्सियस। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन छः हजार डिग्री सेल्सियस होता है लगभग में। दोस्तों याद रखिएगा, लगभग में पूछ रहा है, लगभग में। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। किस महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है? एक यूरोप में, दो कनाडा में, तीन अफ्रीका में, चार ऑस्ट्रेलिया में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है दोस्तों एटलस पर्वत। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। विश्व की सबसे लंबी महाद्वीपीय रेलवे कौन सी है? एक ट्रांस अटलांटिक रेलवे, दो ट्रांस साइबेरियन रेलवे, तीन कनाडियन नेशनल रेलवे, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो ट्रांस साइबेरियन रेलवे। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रथम आदिवासी उद्यमिता सम्मेलन कहाँ हुआ है? एक भुवनेश्वर में, दो देहरादून में, तीन दांतेवाड़ा में, चार बेंगलुरु में। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन दांतेवाड़ा में। याद रखिएगा दोस्तों दांतेवाड़ा में हुआ है। तो, तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। 22 जनवरी 2015 को किन दो योजनाओं की शुरुआत की गई? एक फास्टैग और पहल योजना की, दो स्वच्छ भारत मिशन और पहल योजना की, तीन स्किल इंडिया और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की, चार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और सुकन्या समृद्धि योजना की शुरुआत की गई थी। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ सुकन्या समृद्धि योजना की शुरुआत की गई थी इन दोनों को एक ही साथ 22 जनवरी को 2015 में। याद रखें दोस्तों 22 जनवरी 2015 में बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ और सुकन्या समृद्धि योजना इन दोनों को लागू होती मतलब प्रारंभ किया गया था। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। बोगीबील पुल का परिवर्तित नाम है। एक राजेंद्र पुल, दो स्वराज पुल, तीन अटल सेतु, चार गांधी सेतु। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन अगर अटल सेतु। याद रखिएगा दोस्तों अटल सेतु बोगीबील पुल का परिवर्तित नाम है अटल सेतु। तो चलिए हम आखिरी प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा आखिरी प्रश्न, द बेस्ट फीफा महिला गोलकीपर 2019 कौन बनी है? एक जिल एलिस, दो जुर्गेन क्लॉप, तीन मैगन रेपिनॉय, चार सीरी वान विनेन डाल। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार सीरी वान विनेन डाल। तो चलिए हमने जो प्रैक्टिस सेट आठ में जो आपने आपसे सवाल पूछा था उसका जवाब बताते हैं। सवाल था दोस्तों, पुस्तक द थर्ड पिलर के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक रघुराम राजन। याद रखिए दोस्तों रघुराम राजन जो कि हमारे भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर रह चुके हैं रघुराम राजन। चलिए आज का जो प्रैक्टिस सेट का जवाब सवाल है उसका जवाब सवाल पूछ लेते हैं आपसे। प्रश्न है दोस्तों एक आपके लिए। प्रश्न है दोस्तों, इंडियन प्रो कबड्डी लीग में तेलुगु टाइटंस के कप्तान कौन है? ऑप्शन आपके सामने है, एक सुरेंद्र नड्डा, दो राहुल चौधरी, तीन प्रदीप नरवाल। दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर आपको अगर पता है तो वो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं दोस्तों। और 25 में से आपने कितने प्रश्न किए हो वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि जितने भी मैं इस प्रकार के प्रकार का वीडियो डालता हूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुँचेगा दोस्तों। चलिए दोस्तों आज तक के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।